नमस्कार, आप देख रही हैं next9political byte और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। दिल्ली में शराब नीति मामले को लेकर के जब से हलचल तेज हुई है तब से एक चीज जरूर देखने को मिल रहा है कि लगातार arvind kejriwal का नाम जो है वो सुर्खियों में बना है और यही वजह है कि 2014 में उठे एक अहम मुद्दे का जो मसला है वो एक बार फिर से सोशल मीडिया पर ट्रेंड करने लग गया है। यानी कि सोशल मीडिया पर फिर से यूजर्स के पास में एक जो मुद्दा है वो यहाँ पर धूम मचा करके जो है उनके पास पहुंचने लग गया और मुद्दा किसी और से जुड़ा हुआ नहीं है, यहाँ पर खुद arvind kejriwal के पिता से ये मुद्दा जो है वो जुड़ा हुआ है। क्या है ये मुद्दा, समझने के लिए देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
बात 2014 की है, जब arvind kejriwal के ऊपर जो है आंदोलनकर्ता के टैग के साथ साथ भ्रष्टाचारी के बेटे होने का आरोप भी लगने लग गया था। आपको इस रिपोर्ट के जरिए हम आपको बताने वाले हैं kejriwal के पिता ने बहन को मां बताकर जमीन हड़प ली, कितना सच और कितना झूठ। बात 2014 की है। 2014 के दौरान जो है आंदोलनकर्ता के रूप में arvind kejriwal के परिवार की ईमानदारी पर उनके ही रिश्तेदारों ने सवालिया निशान लगा दिया था, जिसके बाद जो है हड़कंप मचने लग गया था और ये मामला एक बार फिर से खुल करके सामने आने लग गया है। दरअसल arvind kejriwal के पिता पर बहादुरगढ़ निवासी एक परिवार ने गंभीर आरोप लगाए हैं। आरोपों के अनुसार अरविंद के पिता गोविंद राम ने रेवेन्यू रिकॉर्ड में अपनी बहन सीता देवी को अपने पिता की पत्नी यानी मां लिखवाकर उसकी कीमती जमीन हड़प ली। फिलहाल सीता का गरीब बेटा रामविलास इस जमीन को हासिल करने के लिए arvind kejriwal के पिता के साथ कई साल से अदालत में लड़ाई लड़ रहा है। उसने और उसके बेटे ने रविवार को दिल्ली में kejriwal के घर के बाहर धरना भी दिया था, लेकिन kejriwal की सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें खदेड़ दिया। arvind kejriwal की सगी बुआ सीता देवी का परिवार बहादुरगढ़ की अनाज मंडी में रहता है। परिवार की माली हालात बेहद खस्ता है। सीता के बेटे रामविलास खल, बिनौले और चावल आदि की छोटी दुकान चलाते हैं। इससे गुजारा नहीं चलता। अपना रोजगार चलाने के लिए उन्होंने एक सरकारी बैंक से करीब आठ लाख रुपए का कर्ज भी लिया था, लेकिन वे चुका नहीं पाए। इसीलिए बैंक उनके छोटे से मकान को नीलाम करने का भी नोटिस जारी कर चुकी है। सीता देवी ने 28 अप्रैल 2006 को भिवानी जिले के गांव सिवानी मंडी स्थित अपनी करीब 16,000 गज जमीन की पावर ऑफ अटॉर्नी अपने भाई यानी अरविंद के पिता गोविंद राम के नाम करा दी थी। लेकिन रामविलास के अनुसार गोविंद राम ने इस अधिकार का दुरुपयोग करते हुए बहन सीता देवी की सारी जमीन को अपने नाम करा ली। बकौल रामविलास, उन्हें पता लगा कि गोविंद राम ने रेवेन्यू रिकॉर्ड में अपनी बहन सीता देवी को अपनी मां बताकर जमीन हड़प ली, यानी ये जमीन गोविंद राम की मां के नाम आ गई, जिससे उसके मालिकाना अधिकार गोविंद राम के हो गए।
अमर उजाला संवाददाता ने kejriwal से उनका पक्ष जानने के लिए उनके मोबाइल पर फोन डायल किया तो उन्होंने काट दिया। इस मामले में जब सिवानी मंडी के तहसीलदार पृथ्वी सिंह गोदारा से बात की गई तो उन्होंने बताया कि गोविंद राम की ज़मीन को लेकर विवाद चल रहा है। उन्होंने ये भी बताया कि गोविंद राम उनके पास कई बार आए और उन्होंने संबंधित ज़मीन मां से बेटे के नाम आने के बजाय पिता से बेटे के नाम दर्ज कराने की मांग की। गोविंद राम इसके लिए सिवानी के एसडीएम से भी मिले, लेकिन उन्होंने इस संपत्ति को गोविंद राम की मां के बजाय पिता की पैतृक संपत्ति दर्ज कराने से इनकार करा दिया।
arvind kejriwal के पिता के ऊपर जो है कई सारे एलिगेशंस लगे, उन एलिगेशंस को लेकर के किस तरीके से 2014 के समय पे जो है पूरी कार्रवाई बिठाई गई थी। हालांकि अभी तक इस पूरे मामले को लेकर के जो भी रूपरेखा रही वो हमने आपके साथ शेयर किया है। और भी ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए next9politicalbyte।